कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, तो कब करोगे? लास्ट मोमेंट पे। जब आप लास्ट मोमेंट पे कोई काम करते हैं तो पता है क्या होता है? आपका timemanagement पुअर है, या किसी काम को करने का एल्गोरिथम गलत है, या आप खुद से कोई काम इनिशिएट नहीं कर पाते, या आप काम को ऑर्गेनाइज या प्रायोरिटाइज नहीं कर पाते। यह देखा गया है कि अगर आपके वर्क स्पेस में साफ सफाई नहीं रहती, अगर बुक्स, फाइल्स सब बिखरी रहती हैं, तो आप डिस्ट्रैक्टेड रहते हो। हर वो काम जो आप जिंदगी में टालते हैं उसकी एक किस्मत होती है, और कोई भी काम टालने पर वो किस्मत आपके खिलाफ जाती है। जो काम आसानी से भी हो रहा होता है उसको हम टालकर इतना मुश्किल बना लेते हैं कि लास्ट मिनट में या तो वो काम हो ही नहीं पाता या उतना अच्छे से नहीं हो पाता। इस तरह हम अपनी लाइफ में रोज इंपॉर्टेंट कामों को टालते हैं। पर ऐसा क्यों करते हैं हम? इससे हम कैसे डील करें? यह आपको एक छोटे से एग्जाम्पल से समझाता हूं। मेरे एमबीए के लास्ट सेमेस्टर में एक प्रोजेक्ट सबमिट होना था। हमारी एमबीए की डिग्री इसी प्रोजेक्ट पर निर्भर थी। स्टार्टिंग में सोचा कि दो महीने हैं, आराम से कर लेंगे। फिर एक महीना रह गया, कुछ भी काम नहीं किया। फिर एक वीक रह गया तो थोड़ा सा हरकत में हम आए। मैंने लैपटॉप को टेबल पर रखा, ऑन किया तो देखा टेबल गंदी थी। मतलब आज से पहले मुझे वो टेबल कभी गंदी नहीं लगी थी, पर जब काम करने बैठा तो मुझे उस पर एक एक डस्ट पार्टिकल बिल्कुल क्लियरली नजर आ रहा था। तो सोचा साफ करके आराम से बैठेंगे तब काम करेंगे। साफ करने के लिए चाहिए था कपड़ा। कपड़ा लेने किचन में गए। किचन में गए तो कॉफी बनाने का मन हुआ, बट फ्रिज खोला तो दूध ही नहीं था। दूध लेने गए तो पास्ता भी ले आए। पास्ता खा लिया तो नींद आ गई। नींद से दो घंटे बाद उठे तो कॉफी बनाई। कॉफी लेकर लैपटॉप खोल ही रहा था कि फ्रेंड का कॉल आ गया। उसने अपनी बर्थडे पार्टी में बुलाया। बर्थडे पार्टी हम मिस नहीं कर सकते थे। पार्टी में गए तो पार्टी में रात हो गई, थक गए, सो गए। अगले दिन देखा तो लैपटॉप खराब था। उसके अगले दिन तबीयत खराब हो गई। उसके अगले दिन इंटरनेट का मोडेम ही खराब हो गया। और उसके अगले दिन दिमाग खराब हो गया, क्योंकि दो दिन बचे थे और तीस दिन का काम इन दो दिनों में करना था। दिन रात बिना सोए काम किया, फिर भी पूरा नहीं हो पाया। फाइनल डे पे प्रेजेंटेशन के लिए मेरा नाम पुकारा जा रहा था और इधर मैं स्लाइड्स कंप्लीट कर रहा था। और यह हाल मेरा नहीं बल्कि काफी सारे स्टूडेंट्स का था। तो मुझसे गलती क्या हुई? मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट काम को डिले किया, उसको टालने के बहाने देखे। बस इसी बिहेवियर को procrastination कहते हैं, यानी काम को टालना, और इसी को आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे पास एक काम को करने के सारे रिसोर्सेज होते हैं, टाइम, पैसा, एनर्जी, लेकिन फिर भी हम उस काम को डिले करते हैं। तो procrastination को ओमकारा मूवी के लंगड़ा त्यागी की तरह समझिए, जो आपको बहकाता है। अरे इतना जल्दी क्या है, अरे इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो, अभी काम पूरा कर लोगे तो बाद में क्या करोगे, अरे रिलैक्स करो भाई, चिल, आराम भी कोई चीज है, कुछ करना ही है तो पार्टी करो, शॉपिंग करो, चलो सो जाओ। भाई दुर्घटना से देरी भली। और सैडली हम उसकी बातों में आ जाते हैं। तो procrastination काफी तरह से हो सकता है। एकेडमिक procrastination जैसे पढ़ाई को डिले करना, वर्क रिलेटेड procrastination जैसे आपकी कोई रिपोर्ट बननी है उसको डिले करना, डिसीजनल procrastination जैसे कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना हो उसको डिले करना, पर्सनल procrastination कोई पर्सनल काम जैसे ब्लड टेस्ट उसको डिले करना, सोशल procrastination कोई सोशल काम को पोस्टपोन करना, क्रिएटिव procrastination जैसे कोई पेंटिंग या म्यूजिक कॉम्पोजिशन बननी है उसको डिले करना, हाउस होल्ड procrastination घर के छोटे मोटे कामों को डिले करना। कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, तो कब करोगे? लास्ट मोमेंट पे। जब आप लास्ट मोमेंट पे कोई काम करते हैं तो पता है क्या होता है? तो सबसे पहले आपका स्ट्रेस बढ़ता है। फॉर एग्जाम्पल, आप एक फ्लाइट कैच करने के लिए जा रहे हैं और घर से ही लेट निकलते हैं, रास्ते में ट्रैफिक भी मिल जाता है। अब आप इमेजिन करिए अपना स्ट्रेस और एंजाइटी का लेवल, शायद अब आप वो फ्लाइट मिस भी कर जाएं। आपकी परफॉर्मेंस में कमी आती है। मान लिए आपको ऑफिस में एक प्रोजेक्ट सबमिट करना है और आपने वो लास्ट मोमेंट पे बनाया, तो कहीं ना कहीं आप उसकी क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज कर जाएंगे। इसी एटीट्यूड की वजह से आप डेडलाइंस भी मिस कर देते हैं। आपके वर्क स्पेस में एक रेपुटेशन बन जाती है लेट होने की। एक कांस्टेंट फीलिंग रहती है गिल्ट और सेल्फ डाउट की, जबकि आपके अंदर वो टैलेंट है लेकिन आप उसको बाहर आने का मौका ही नहीं देते। जब लाइफ इतनी स्ट्रेसफुल हो जाती है तो आप लाइफ को उतना एंजॉय ही नहीं कर पाते। तो रिसर्च यह भी कहती है कि यह बिहेवियर आपके ब्रेन में बनने वाला एक न्यूरोट्रांसमीटर डोपामिन भी ट्रिगर करता है। डोपामिन हमारा प्लेजर हार्मोन होता है जो हमारे mood, sleep, motivation, reward system को एक्टिवेट करता है और इसका procrastination से काफी गहरा लिंक होता है। कुछ लोगों के ब्रेन्स में डोपामिन कम बनता है। अगर डोपामिन कम हो तो motivation भी कम होता है। ऐसे लोग ज्यादा प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं। कुछ लोगों के ब्रेन्स एक छोटे और इमीडिएट रिवॉर्ड को ज्यादा प्रेफर करते हैं एज कंपेयर टू एक बड़ा रिवॉर्ड जो उनको थोड़े टाइम बाद मिल रहा हो। ऐसे लोग भी ज्यादा प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं। रिसर्च में पाया गया है कि एक डोपामिन का डी टू जीन रिसेप्टर होता है। ये जिन लोगों की ब्रेन में होता है वो नेचुरली ज्यादा प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं। और भी काफी सारे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से हम ज्यादा प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं, जैसे खुद को अप्रिशिएट ना करना, सेल्फ कंपैशन ना होना। इससे कॉन्फिडेंस कम हो जाता है, motivation कम हो जाता है और procrastination बढ़ जाता है। हो सकता है कुछ ऐसे स्पेसिफिक टास्क हों जो आपको अनकंफर्टेबल लगते हों। फॉर एग्जाम्पल, अपने रूम की साफ सफाई करना, उसमें डस्ट छूना पड़ता है, मिट्टी से हाथ टच होता है, तो शायद आप उसमें कंफर्टेबल ना हो, इसीलिए ऐसे कामों को आप डिले करते हैं। कभी-कभी कुछ सेल्फ रेगुलेटरी एक्टिविटीज जैसे स्ट्रिक्ट डाइटिंग आपके motivation लेवल्स को कम कर सकती है। जब motivation कम होता है तो procrastination अपने आप बढ़ जाता है। अगर आप एक परफेक्शनिस्ट हैं और आपके सबकॉन्शियस माइंड को अगर ये लगता है कि कोई भी काम आप परफेक्टली नहीं कर पाएंगे तो आप उस काम से बचने लगते हैं, उस काम को आप डिले करते हैं, वहां भी आप प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं। और भी फैक्टर्स हैं, आपका timemanagement पुअर है, या किसी काम को करने का एल्गोरिथम गलत है, या आप खुद से कोई काम इनिशिएट नहीं कर पाते, या आप काम को ऑर्गेनाइज या प्रायोरिटाइज नहीं कर पाते। इन सारी बातों के होने से procrastination होना लाजमी है। अब एक बड़ी वजह आपके प्रोक्रेस्टिनेट करने की है आपकी एंजाइटी या घबराहट। अगर आप किसी काम को अपनी तरफ आते हुए देखकर घबरा जाते हैं, बेचैन हो जाते हैं, फेल होने का डर सताने लगता है, चिंता, बेचैनी आपको घेर लेती है, तो आप ऐसे काम से नजरें चुराने लगते हैं, उस काम को डिले करने लगते हैं। तो हम procrastination करने के एटीट्यूड से बाहर कैसे आ सकते हैं? उसके लिए सबसे पहले आप रीजंस आइडेंटिफाई करिए कि ऐसा आप क्यों करते हैं। क्लियर और रियलिस्टिक गोल्स सेट करिए, अपने काम को बेटर ऑर्गेनाइज करिए और अपने पूरे काम को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करिए। फिर उन पार्ट्स को कैसे पूरा करेंगे उसके लिए एक एल्गोरिथम यानी उसके मेथड्स बनाइए। आप काफी सारी timemanagement techniques भी यूज कर सकते हैं। पहली है पोमोडोरो टेक्निक। इसमें कुछ टाइम तक आप फोकस काम करते हैं और फिर छोटे-छोटे इंटरवल्स लेते हैं। दूसरी है टाइम ब्लॉकिंग टेक्निक। इसमें आप अलग-अलग टाइम स्लॉट्स अलग-अलग कामों के लिए रखते हैं। एक स्पेसिफिक काम एक पर्टिकुलर टाइम स्लॉट पर ही होता है। तीसरा है आइजनहावर मैट्रिक्स। यह हर एक काम को अर्जेंट वर्सेस इंपॉर्टेंट टास्क में बांटता है। ऐसा काम जो अर्जेंट है और इंपॉर्टेंट भी है, जैसे इलेक्ट्रिसिटी बिल, उसको आप इमीडिएटली करिए। ऐसा काम जो इंपॉर्टेंट तो है लेकिन बिल्कुल अर्जेंट नहीं, उसको आप शेड्यूल करिए, जैसे एक्सरसाइजिंग। ऐसा काम जो अर्जेंट है लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं, उसको आप डेलीगेट करिए, यानी किसी और से करवा लिए, जैसे कुछ ईमेल्स का रिप्लाई करवाना। ऐसा काम जो ना ही अर्जेंट है ना ही इंपॉर्टेंट, उसको आप अपनी लाइफ से डिलीट कर दिए। फॉर एग्जाम्पल वीडियो गेम्स खेलना। इसके अलावा यह देखा गया है कि अगर आपके वर्क स्पेस में साफ सफाई नहीं रहती, अगर बुक्स, फाइल्स सब बिखरी रहती हैं, तो आप डिस्ट्रैक्टेड रहते हो, आपके थॉट्स फॉगी हो जाते हैं और आप काम पे कंसंट्रेट नहीं कर पाते, प्रोक्रेस्टिनेट करना स्टार्ट कर देते हैं। इसके अलावा अपने अंदर selfdiscipline लाइए, हर काम को परफेक्टली करने की आदत को कम करिए, खुद को अप्रिशिएट करिए, कॉन्फिडेंस बिल्डअप करिए और फेलियर से डरिए मत। ये मत सोचिए कि अगर आप कोई काम करने में फेल होंगे तो चार लोग क्या कहेंगे। अरे कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। अगर आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा हो तो प्रोक्रेस्टिनेट मत करिए, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब पे अभी प्रेस करिए। इसमें डिले किया तो हमारा लाइफ चेंजिंग कंटेंट आप मिस कर देंगे। तो until next time, bloomandevolve.